जेरमन दोस्तो इस वीडियो के जो हमारा टॉपिक है वो है भक्ति अंदुलन तो ये भक्ति अंदुलन क्या था भक्ति अंदुलन का मतलब है कि संतों ने अपने अपने निजी भगवान को माना उनकी उपासना गी जैसे किसी ने विश्नु भगवान की उपासना गी किसी ने संकर भगवान की उपास नागी किसी ने नारायन भगवान की उपास नागी ठीक है तो संदों ने अपने भगवान को माना उनकी उपास नागी उनमें खो गई अपने आपको खो दिया यही क्या था भक्ति आंदोलन किसी ने भगवान को निराकार माना तो निराकार भगवान की पूजा करने वालों को निर्गुन कहा गया और भगवान को साकार मानने वाले उपासकों को सगुन कहा गया ठीके और इस भक्ती अंदुलन का प्रवाप सबसे पहले दिर्वड छेत्र में पड़ा यानि इसकी सुरुवात जो सबसे पहले होई थी वो कहा होई थी दिरबड देश में इस भक्ति आंदोलन की सबसे पहले जो सुरुवात होई थी वो होई थी दिरबड देश में यानि अपना जो साउथ इंडिया नी तमिल नाडू तमिल नाडू सबसे पहले इसकी सुरुवा विश्नु भगवान के उपासकों को सहयुक्त रूप से अलवर कहा गया उन्हें अलवर कहा गया विश्नु भगवान के जो उपासकों को सहयुक्त रूप से मिला कर उन्हें क्या बोला गया अलवर इसी तरह से संकर भगवान के उपासकों को सहयुक्त रूप से नैनार बोला यह इस भक्ति आंदोलन की सुरुबबूए तो उस समय गया था कि बौद्ध और जेंधर्म का प्रोबाद बहुत बढ़ चुगा था बहुत जद प्रोबबाद जाने के कारण लोगों को संथों का छिंता हुई तो उन्होंने का इनको ब्रोब करने के लिए इनके आपको रोकने के लिए भक्ति आंदुलन की शुरुआत कि और भगवत पुरान में भी दिया है कि आपके जीवन का सबसे सुख़द अंत भक्ति के द्वारा ही हो सकता है बक्ति अंदोलन के द्वारा समाज में जाती बात पर भी प्रहार किया गया और इस अंदोलन के द्वारा छेतरी भासाओं का भी विकास हुआ क्योंकि संतों ने अपने अपनी छेतरी भासाओं में लोगों को जागरू किया जिससे की छेतरी भासाओं का विकास हुआ इन्होंने विसुद अद्वाइतअबात का परिचार किये अद्वाइत वञान, कि इन्होंने कहा था कि जो भर्म हैं जीव हैं वो तो एक है अर यह जगत भी एक है यानि हम यानि जो इश्वर है और अपने लोग जो जीव है तो ये तो इश्वर है अपने लोग तो इश्वर का पार्ट है और जगत भी पार्ट है लेकिन जो जगत हमें दिखता है वो एक तरह से मित्या बूबी भगवान की पार्ट है तो ये इनका था बिसुद्ध और सुद्धा द्वैत मंतिया पुष्णि मार की प्रवरत्क बल्लवा चार्रे बल्लवा चार्रे एільки तो जो बल्लवा चार्रे थे वो एक तेलु मरते और इन्होंने रुद्र संपर्दाय के प्रवर्तक विश्णु स्वामी के मत का अनुसरण तथा विकास करके अपना सुद्धा द्वैत मत प्रतिस्थित किया और इन्हें अगनी का अवतार माना जाता था द्वैत बाद की प्रवर्तक निम्ब का चार्रे है उत्तर भारत में भक्तिया अंदुलन के प्रथम प्रवर्तक रामानन्द थी इनका जन्म 1299 में प्रियाग के कानने कुप्ज ब्रामण परवायर में हुआ था और ये सगुण ईसवर में विश्वास करते थे इन्होंने सरप्रतम अपने संदेश का प्रचार हिंदी में किया कबीर रामानन्द के 12 इस्ष्यों में से एक थे संकर देव ने काम रूप में वैशनब धर्म को लोगप्री बनाया काम रूप जोगी असम में हिस्ते थे और इनके धर्म का जो मूल लोद्देश था वो एक शरवाद था वे विश्णू या उनके अफ्तार किश्ण को अपना अभीस्ट मानते थे इन्होंने एक सरण संप्रदाय की स्थापना की ये कर्मकांडवा मूर्ती पूजा दोनों के ब्रोधी थे इन्हें असम के चैतन्य के रूप में प्रसिद्धी प्राप्त हुई थे कबीरदास जी रामनेंद के बारे सिस्षों में से प्रमुक थे और ऐसा मना जाता है कि कबीरदास जी का जन बिदवा ब्रहमडी के गर्ब से हुआ और इनका पालन पोशन जुलाहा दमपती नीरुवा नीमा ने किया और इनके उप्देशों का संकलन बीजक नामक गरंथ में है सवद साखी वार मैनी कबीर की रचनाए है कबीर और धरमदास के बीच हुए संबाद को अमर मूर में संकलित किया गया है गुरु नानक का जन्म 1469 में तलवणडी नामकिस्तान पर हुआ जो कि अब नानकाना साथ के नाम से जाना जाता है यह नानकाना जिले में इस्तित्यत है पंजब के नानकाना जिले में सिकंदर लोती के समय में की थी नानक एकश्वर बाद में विजवास करते थे तता निर्गुण ब्रहमगी उपासना पर बल देते थे गुरु नानक का कहना है एश्वर वक्ती के गुड़ों को जानता है पर उसकी जाती के बारे में नहीं पूसता क्योंकि दूसरे लोक में कोई जाती नहीं है गुरु नानक ने गुरु का लंगर नाम से मुक्त सामुदाइक रसोई की सुरुवात की उनके अनुआई किसी विजाती पर धिहान दिये वेना एक साथ भोजन करते थे मीरवाई मेरता के रतन सिंगी इकलोती पुत्री थी इनका जनम 1498 में मेरता के कुदकी गिराम में हुआ था इनका विवा उद्यापुर के प्रिसिद्ध सासक राणा सांगा के जिस्ट पुत्र युवराज भोस से हुआ और इनोंने भक्ति आंदोलन में महत्वड गूमिका निवाई थी महरास्ट में भक्ति आंदोलन को लोक्प्रिय बनाने में नामदेब ने महत्वड गूमिका निवाई थी इनका जण 1270 में पंडरपुर में हुआ था और इनके गुरू थे विशोबा खेचर तो विसुबा खेचर एक नाकपंती कनफड़े ने रहषवादी जीवन की दिख्षदीत दयुशर के सरव्यापी स्वरूप से परचित कराया नामदेप ने कहा था एक पत्थर की पूजा होती है तो दूसरे पत्थर को पैरो तले रोंदा जाता यदि एक भगवान है तो दूसरा भी भगवान है इनकी कुछ जो गीतात्मत पद्ध हैं वो ग्रू ग्रंद सहब में संकलित है तुकाराम का समय 1608 से 1609 के मद्द माना जाता है इनका 1608 में जन्मुगा और 1609 में ये अद्रस हो गए दादु दयाल का समय 1514 से 1603 का माना जाता है त्याग राज का समय 1667 से 1847 का माना जाता है त्याग राज भक्ति मारगी कभी एवं करनाटक संगीत के महान संगी तक थे भक्ति अंदोलन के प्रिसित संथ महा प्रभु चैतन्य का जन्म बंगाल के नदिया जिले में एक ब्रहमण परवार में हुआ था उनके पिता का नाम जगनात मिस्र तता माता का नाम सची देवी था चैतन्य के बच्पन का नाम निमाई था चैतन्य ने कृष्ण को अपना आराद बनाया तता उनी की भक्ती का प्रचार किया महान संत कवी तुलसी दाजी अकवर बा जहांगीर के समगालीन थे इन्होंने कई गरंत लिखे जिनमें की रामचरित मानस बा बिने पत्त्र का प्रमुख है इन्होंने रामचरित मानस की रचना अभीदी में की